हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success Path. आज की इस Video में हम पॉलिटेक्निक Civil Engineering के जो 5th semester के स्टूडेंट हैं उनका जो सब्जेक्ट है Soil Mechanics and Foundation Engineering का, तो उसका हम रिवीजन चल रहा है अभी। तो जो हमारा सेकंड चैप्टर था प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल, तो इसके हम जो भी थियोरेटिकल पार्ट था उसको हम कवर कर चुके हैं। इसमें जो आपका डेरिवेशन वगैरह है, कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशंस है फार्मूले में और इनसे रिलेटेड जो भी Numerical आपके इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जामिनेशन पर्पज से इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं इस Video में। तो इस Video पर एंड तक बने रहिए और इस Video को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि आप पीछे की Video नहीं देखे हैं तो जो आपकी Soil Mechanics की रिविजन क्लास की प्लेलिस्ट है उसमें जाके आप देख सकते हैं पीछे की Video. तो आप देखिए यहाँ पर महत्वपूर्ण जो रिलेशन है उसके बारे में हम पढ़ेंगे और जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे, Numerical होंगे, उसको हम देखेंगे इस Video में। तो पहला हमारा जो रिलेशन है रिक्तता अनुपात तथा सरलता में संबंध, यानी कि relation between void ratio and porosity. तो इसके बीच में क्या संबंध होता है, कैसे हम इसको फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले किसी एक को हम लेके अगर चलते हैं, रिक्तता अनुपात को हम लेके चले तो रिक्तता अनुपात और सरलता में हमको संबंध बताना है। तो इसका जो फार्मूला होता है, पहले हम पीछे सारे फार्मूले पढ़ चुके हैं, V V equal to V S, यानी कि volume of voids upon volume of solid. और इसको जब हम वन बाई ई करेंगे तो इस ये हमारा क्या होगा, अपोजिट हो जाएगा। वन बाई ई अगर हम इसको लिख देते हैं ई को, तो ये हमारा क्या होगा, वी एस आपका ऊपर चला जाएगा और वी बी आपका नीचे आ जाएगा। और वी एस को हम क्या लिख सकते हैं, we minus we B लिख सकते हैं। आपका अगर फेज डायग्राम पढ़े हैं तो पूरी चीज़ें आपकी क्लियर है कि ये हम कैसे लिखते हैं। तो फेज डायग्राम आप जरूर क्लियर कीजिए, पीछे की Video जरूर देखिए, तभी आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो वी एस इक्वल टू क्या होता है, कैपिटल वी में से जब हम वी बी को माइनस कर देते हैं तो ये हमारा वी एस के बराबर होता है और ये हमारा वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है। आप देख सकते हैं यहाँ पर V equal to V S plus V B, तो इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा, V S equal to V minus V B हो जाएगा। ये आपका होता है फेज डायग्राम से। तो फिर हमारा क्या होगा, जब ये हमारा इक्वेशन मिला तो one by E equal to क्या हो गया, we by अगर वी बी इसको हम अलग अलग तोड़े तो we by we B और minus V B upon V B, तो minus V B upon V B जो होगा उसको कट जाएगा, ये वन हो जाएगा, तो ये हमारा मिलेगा। और ये हमारा क्या V upon V B equal to N equal to क्या होता है, जो पोरोसिटी का फार्मूला होता है वी बी अपन वी होता है, यानी कि volume of voids upon total volume. तो ये हमारा अपोजिट है। तो इसको जब हम यहाँ पर देख सकते हैं ये वन है माइनस में, तो इसको हम इधर ट्रांसफर कर रहे हैं one plus one by E और ये हमारा we upon we B. तो ये इक्वेशन हमको मिल गया यहाँ से। और अब हम देख सकते हैं कि N equal to V B upon V होता है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, ई प्लस वन, या इसको हम सॉल्व करेंगे क्या होगा, वन प्लस ई हो जाएगा upon E equal to one by N. ये जो V upon V B opposite में है तो ये वन बाई एन का वन बाई एन की वैल्यू है। अगर ये वी बी अपन वी होता तो एन की वैल्यू होती। तो यहाँ पर हम लिख लिए सारी वैल्यू। और अब हम क्या कर सकते हैं, एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन इक्वल टू जब हम निकालेंगे तो ये आपका ई ऊपर चले ऊपर चला जाएगा और वन प्लस ई आपका नीचे आ जाएगा। तो यहाँ से आपका इक्वेशन मिल जाएगा, ये आपका रिलेशन मिल जाएगा N equal to E upon one plus E का। तो बहुत ही सिंपल सा है, आपको ये नहीं पता होता है कि ये इसमें रिलेशन यही रिलेशन होता है और यही हमको फाइंड करना है, प्रूव करना, ऐसा नहीं होता है। आपको केवल ये दे, दे दिया जाता है कि रिक्तता अनुपात तथा सरलता में संबंध बताइए। तो इस प्रकार से रिक्तता अनुपात के फार्मूले को हम लेके चलेंगे, उसको तोड़ते हुए चलेंगे और उस वहाँ से हम सरलता और रिक्तता अनुपात का रिलेशन हम बताएंगे। अगर एग्जाम में देता है कि N equal to E upon one plus E को प्रूव कीजिए तो भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इसमें दो तरह के रिलेशन होते हैं, एक तो हमारा एन इक्वल टू अगर पोरोसिटी की वैल्यू निकालनी है तो वाइड रेशियो की वैल्यू पता है तो इस प्रकार से हम निकालेंगे। अगर वाइड रेशियो की वैल्यू निकालनी है, पोरोसिटी की वैल्यू पता है तो हम कैसे करेंगे, तो इसका दूसरा भी रिलेशन है, ये हम देख सकते हैं कि पोरोसिटी को लेके चलेंगे N equal to V V upon V, इसका जो फार्मूला है volume of voids upon total volume, और वन बाई एन अगर हम करें तो ये वी आपका ऊपर आ जाएगा और ये वी भी आपका नीचे आ जाएगा। ये हो गया। अब हम वी को तोड़ेंगे, we equal to क्या होगा, V V plus V S होता है आपके फेज डायग्राम के अनुसार, और ये हमारा वी वी ही रहेगा। अब हम जब इसको तोड़ें V B upon V B हो जाएगा plus V S upon V B होगा, दो टर्म होगा, तो ये हमारा एक टर्म तो कट जाएगा, वन हो जाएगा, और दूसरा हमारा बचेगा यहाँ पर V S upon V B. तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ से इक्वेशन हमारा क्या मिल रहा है, one by N equal to one plus V S upon V B, यही हमारा इक्वेशन है। अब हम क्या करेंगे, इस वन को इधर ट्रांसफर करेंगे, one by N minus one हो जाएगा ये, और ये V S upon V B के बराबर हो गया, और ये V S upon V B क्या होगा, वन बाई ई के बराबर होगा, क्योंकि ई इक्वल टू आपका V B upon V S होता है, और one by E equal to क्या हो जाएगा, V S upon V B होगा। तो ये हमारा इसके बराबर है, तो इसके बराबर हम रख लिए और इसको हम सॉल्व कर लिए। जब इसको सॉल्व करेंगे तो one minus N upon N equal to one by E होगा, और जब हम ई की वैल्यू निकालेंगे तो ये आपका एन ऊपर आ जाएगा, ये नीचे, ये वन माइनस एन नीचे आ जाएगा, तो ये ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, N upon one minus N. तो ये हो गया हमारा दूसरा रिलेशन। तो दो रिलेशन आपको यहाँ पर मिलते हैं वाइड रेशियो और पोरोसिटी के बीच में, N equal to E upon one plus E और E equal to N upon one minus N. तो जब भी एन की वैल्यू पता है तो इस फार्मूले से हम ई की वैल्यू निकाल लेंगे, और जब भी ई की वैल्यू पता है तो इस फार्मूले से हम एन की वैल्यू निकाल लेते हैं। दूसरा जो हमारा रिलेशन होता है वो होता है विभिन्न इकाई भारों, विशिष्ट गुरुत्व तथा रिक्तता अनुपात में संबंध। जो हमारे इकाई भार होते हैं, यूनिट वेट्स होते हैं, जो हमारा स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है जी, और रिक्तता अनुपात ई, तो इसके बीच में, इन तीनों के बीच में भी एक रिलेशन होता है। वो रिलेशन क्या होता है, कैसे हम उसको फाइंड करते हैं, तो चलिए हम देख लेते हैं। स्थूल घनत्व जो हमारा है gamma B equal to W upon V, यानी कि जो आपका टोटल वेट होता है, टोटल वॉल्यूम होता है, तो इसके बराबर होता है। तो कैपिटल डब्ल्यू इक्वल टू क्या, टोटल वेट किसके बराबर होगा, W S plus W W के, क्योंकि एयर का जो वेट होता है वो नेग्लेक्ट होता है। और we equal to क्या हो जाएगा, V S plus V B के। ये फेज डायग्राम से सारी चीज़ें आपको ये मिल जाती हैं। और यहाँ पर जब हम कॉमन ले लेंगे डब्ल्यू एस, तो यहाँ पर आपका होगा one plus W W upon W S, और वी एस अगर हम कॉमन लेंगे तो one plus V B upon V S, ये आपका इक्वेशन मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चूंकि W S upon V S equal to G into gamma W होता है, गामा डब्ल्यू आपका जल का घनत्व है, तो W S upon V S की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, W S upon V S जो है इसकी जगह पे हम रख सकते हैं जी इंटू गामा डब्ल्यू। और W W upon W S किसके बराबर होता है, ओमेगा के बराबर, ये आपका वाटर कंटेंट होता है, W W upon weight of water upon weight of solid. और जो आपका रिक्तता अनुपात होता है इसका क्या फार्मूला होता है, V B upon V S. सारे फार्मूले हम पहले पढ़ चुके हैं, डिफिनीशन बेसिक जो डिफिनीशन थे, अभी हम रिलेशन पढ़ रहे हैं।
तो डिफिनीशन आपको पता होंगे तभी आप रिलेशन बता पाएंगे। तो जो स्मॉल ई रिक्तता अनुपात होता है volume of voids upon volume of solid होता है। तो सारी वैल्यू हम देख लिए कि W S upon V S क्या होता है, जी इंटू गामा डब्ल्यू के बराबर, W W upon W S आपका ओमेगा के बराबर और V V upon V S आपका स्मॉल ई के बराबर। विभिन्न पदों के नाम सूत्र में रखने पर ये जो फार्मूला हमारा है इसमें हम ये सारी ये तीनों टर्म के जो भी यहाँ से मिले हुए हैं हम इसमें रखेंगे। तो W S upon V S, W S upon V S आपका हो जाएगा G into gamma W, G into gamma W हम रख दिए। W W upon W W W upon W S क्या हो जाएगा वन प्लस ये किसके बराबर ओमेगा के, वन प्लस ओमेगा हो गया। और यहाँ पर आपका बचा one plus V V upon V S, तो V V upon V S आपका होगा स्मॉल ई के, तो वन प्लस ई हो जाएगा। तो यहाँ से एक इक्वेशन हमारा मिलेगा G into gamma B equal to G into gamma W into one plus omega upon one plus E. यदि मृदा पिंड, ये तो इक्वेशन आपका हो गया एक रिलेशन, ये आपका है फार्मूले। अगर इसमें कुछ वैल्यू आपकी दी गई है, किसी एक का एक का मान पूछ रहा है, तो इस फार्मूले से भी हम ज्ञात कर सकते हैं। ये आपका एक रिलेशन मिल गया। और फिर हमारा देख सकते हैं यदि मृदा पिंड शुष्क है, शुष्क ड्राई होगी तो आपका क्या होगा, जो वाटर कंटेंट होगा जीरो होगा उसमें, और इस स्थिति इस स्थिति में स्थूल घनत्व का मान ही शुष्क घनत्व होगा। तो जो स्थूल घनत्व का मान होता है वही हमारा शुष्क घनत्व भी हो जाता है इस स्थिति में, और जो आपका ओमेगा होता है वो जीरो होता है। तो जब ये जीरो होगा तो यहाँ पर बचेगा वन, और वन से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपके यही टर्म रहेंगे जी इंटू गामा डब्ल्यू, और नीचे हो जाएगा आपका जो वन प्लस सी है वही रहेगा। और इस स्थिति में क्या होता है, गामा बी आपका गामा डी के बराबर होता है। तो जो हमारा ड्राई डेंसिटी होगी वो हमारी हो जाएगी, इसके लिए फार्मूला हो जाएगा G into gamma W upon one plus E. और जो बल्क डेंसिटी थी उसके लिए हमारा फार्मूला ये है G into gamma W into one plus omega upon one plus E. तो ये दोनों आपके रिलेशन यहाँ से मिल रहे हैं। अभी हम आगे देखते हैं नेक्स्ट एक और रिलेशन जो इसमें है हमारा गामा बी और गामा डी का आपस में। तो गामा बी को गामा डी से जब भाग देंगे, जो भी हमारे दो रिलेशन मिले थे इसके पहले, तो जब हम भाग देंगे तो वहाँ से आपको ये वैल्यू मिलेगी gamma B upon gamma D equal to one plus omega upon one, और गामा डी इक्वल टू क्या होगा, gamma B upon one plus omega, और गामा डी गामा बी के बराबर होता है। तो यहाँ से हम इसको चेंज कर सकते हैं, इसके जगह पे गामा बी रख दिए, इसके जगह पे गामा डी रख दिए, तो ये भी आपका फार्मूला हो जाता है gamma B equal to gamma D upon one plus omega. तो इस प्रकार से तीन रिलेशन आपको इसमें से मिल जाते हैं और ये फार्मूले आपके न्यूमेरिकल में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो रिलेशन है रिक्तता अनुपात, संतृप्त अंश, जलांश और विशिष्ट गुरुत्व में संबंध। तो जो हमारा रिक्तता अनुपात स्मॉल ई होता है, संतृप्ति अंश आपका डिग्री ऑफ सेचुरेशन एस आर होता है, जलांश आपका वाटर कंटेंट ओमेगा और विशिष्ट गुरुत्व कैपिटल जी। तो इसमें क्या क्या रिलेशन होता है इसको हमको बताना है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक को हम लेकर चलेंगे रिक्तता अनुपात को E equal to V B upon V S, volume of voids upon volume of solid, और इसमें हम क्या कर रहे हैं वी डब्ल्यू से गुणा एवं भाग करने पर। तो ये जो हमारा है इस फार्मूले में गुणा और भाग करेंगे वी डब्ल्यू से, वॉल्यूम ऑफ वाटर से। तो इसमें हम गुणा और भाग कर लिए। अब हमारा यहाँ पर इसको पुनर्व्यवस्थित कर लेंगे, यानी कि V V upon V W, इसको हम इधर कर, ट्रांसफर कर दे रहे हैं, इसको इधर ट्रांसफर कर दे रहे हैं, आपका आ, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है इस पर। तो V V upon V W हो गया यहाँ से, और V W upon V S हो गया यहाँ से, पुनर्व्यवस्थित करने पर इस इक्वेशन को। अब हमारा क्या है, V B upon V W equal to one by S R, S R के बराबर होता है क्योंकि एस आर की जो वैल्यू होती है डिग्री ऑफ सेचुरेशन की V W upon V B होता है, चूंकि ये अपोजिट है V B upon V W, तो इसलिए यहाँ पर वन बाई एस आर लिखा हुआ है। और वी डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, W W upon gamma W के बराबर होता है। इसका एक फार्मूला होता है, जो वॉल्यूम ऑफ वाटर होता है, वेट ऑफ वाटर अपन जो डेंसिटी ऑफ वाटर होता है उसके ये बराबर होता है। और जो वी एस होता है आपका W S upon G into gamma W के बराबर होता है। तो जितने भी इसमें टर्म है उसको हम अलग अलग टर्म में यहाँ पर तोड़ ले रहे हैं और उसको हम फिर इसी इक्वेशन में रखेंगे। तो आप देख सकते हैं V B upon V W, एक आपका ये टर्म था V B upon V W, तो ये किसके बराबर है वन बाई एस आर के, तो इसकी तरफ हम क्या रख देंगे वन बाई एस आर रख देंगे। आपका टर्म बच रहा है वी डब्ल्यू और वी एस, तो वी डब्ल्यू इक्वल टू किसके बराबर है W W upon gamma W के, तो W W upon gamma W लिख दिए वी डब्ल्यू की जगह, और वी एस की जगह क्या रखेंगे W S upon G into gamma W, तो ये हमारा रख लिए W S upon G into gamma W. तो अब हमारा यहाँ से देख सकते हैं इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो W W upon W S एक आएगा आपका इक्वेशन, और ये हमारा जाएगा ऊपर G into gamma W upon gamma W, ये आएगा आपका दूसरा इक्वेशन। तो इसमें W W upon W S क्या होता है, ओमेगा होता है, यानी कि वाटर कंटेंट होता है, weight of water upon weight of solid. तो इसके जब हम क्या रखेंगे, एक तो आपका वन बाई एस आर है इंटू इसमें आपका एक हो जाएगा ओमेगा, और ये हमारा जो है ये जो इक्वेशन है इसको जब हम सॉल्व करेंगे ये आपका हो जाएगा G by G into gamma W ऊपर रहेगा और गामा डब्ल्यू नीचे आ जाएगा, तो गामा डब्ल्यू से गामा डब्ल्यू आपका कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या जी। तो one by S R into omega into G. तो यहाँ से एक इक्वेशन आपका ई इक्वल टू क्या हो जाएगा one by S R into omega into G. तो इसको हम लिख सकते हैं ई को एस आर में मल्टीप्लाई कर देंगे तो E into S R equal to omega into G. तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशन है और बार बार एग्जाम में ये पूछा जाता है। और यहाँ से आप देख सकते हैं E into S R equal to omega into G. तो ये एक आपका रिलेशन मिल गया, रिक्तता अनुपात, degree of saturation, water content और स्पेसिफिक ग्रेविटी में। आगे हम देखें इसी में तो संतृप्त अवस्था में एस आर इक्वल टू क्या होगा, वन होगा। जो संतृप्त अवस्था होगी जब आपका सेचुरेटेड होगा तो उसमें आपका एस आर की वैल्यू क्या होती है, मैक्सिमम होती है, वन होगी। तो आता संतृप्त अवस्था में अगर हम ई की वैल्यू निकालें तो एस आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। जब भी आपके एग्जाम में संतृप्त अवस्था में अगर पूछता है तो एस आर की वैल्यू वन हो जाएगी, तब फार्मूला आपका हो जाएगा E equal to omega into G. तब हम ये फार्मूला यूज करेंगे क्योंकि संतृप्त अवस्था में एस आर की वैल्यू एक होती है। परंतु gamma B equal to G into gamma W one plus omega upon one plus E, ये आपका फार्मूला है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा गामा डब्लू, ये आपका जी इसमें मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसको गामा डब्लू और जी इसमें मल्टीप्लाई कर G plus G into gamma W upon one plus E. तो पूर्ण संतृप्त अवस्था के लिए ई इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा इंटू जी होता है। तो ओमेगा इंटू जी को हम क्या रख सकते हैं, ई के बराबर रख सकते हैं। तथा वाई बी इक्वल टू क्या, गामा बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, गामा सेट के जो बल्क डेंसिटी है वो आपकी सेचुरेटेड डेंसिटी के बराबर होती है। तो गामा सेट इक्वल टू क्या हो सकता है, यहाँ पर गामा बी की जगह हम गामा सेट रखें और इसको जब हम तोड़ लिए तो ये इक्वेशन हमारा मिला। तो जी आपका गामा डब्लू तो रहेगा ही और जी आपका है लेकिन जी इंटू जो गामा डब्ल्यू है किसके बराबर है, ई के बराबर है, क्योंकि जब आपकी सेचुरेटेड होगी तो यहाँ पर आपका E equal to omega into G होता है, इसीलिए ओमेगा इंटू जी की जगह पे हम क्या रख लिए, ई रख लिए और नीचे आपका वन प्लस ई। तो एक आपका इक्वेशन मिल जाता है gamma sat equal to gamma W into G into G plus E upon one plus E. तो ये भी आपका एक फार्मूला है, इसको भी आप याद रखिए, आपके न्यूमेरिकल में हेल्प करेगा। और एक इक्वेशन आपको और मिलता है यहाँ से, उपरोक्त समीकरण में मृदा का निम्न इकाई भार भी निकाला जा सकता है। जो आपका सबमर्ज डेंसिटी होती है उसको हम निकालते हैं, तो वाई सब जो आपका गामा सब होता है समर डेंसिटी आपकी gamma sat minus one into gamma W के बराबर होती है। तो यहाँ से जो गामा सेट का फार्मूला है उसको हम यहाँ पर रखेंगे, minus one into gamma W equal to क्या होगा, गामा डब्ल्यू ही होगा। और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आपका गामा सब इक्वल टू क्या आ जाएगा, gamma W into G minus one upon one plus E. तो यहाँ से आपके ये तीन चार फार्मूले मिल गए, गामा सब का, गामा सेट का, E into S R equal to omega into G, और संतृप्त अवस्था में आपका क्या हो जाएगा, E equal to omega into G. तो इस प्रकार से तीन जो आपके इंपॉर्टेंट रिलेशन है उसके बारे में आपको बता दिया गया। यही आपके रिलेशन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारे कुछ क्वेश्चन हैं, दो चार क्वेश्चन हैं जो आपके इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन, तो उसको भी हम देख लेते हैं। एक पूर्ण संतृप्त मृदा प्रतिदर्श का आयतन 180 सेंटीमीटर क्यूब तथा भार 320 ग्राम है। यदि मृदा के ठोस कणों का विशिष्ट गुरुत्व जो विशिष्ट घनत्व 2.6 हो तो रिक्तता अनुपात, सरंध्रता, जलांश एवं संतृप्त इकाई भार ज्ञात कीजिए। तो आपका यहाँ पर ये सारी वैल्यू ज्ञात करनी है और यहाँ पर दिया है वॉल्यूम दिया है 1800, वेट दिया है 320 और स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है 2.6। निकालना क्या है, रिक्तता अनुपात, सरंध्रता और वाटर कंटेंट और गामा सेट की वैल्यू हमको निकालनी है। तो एक एक करके हम निकालेंगे। संतृप्त इकाई भार इक्वल टू क्या होगा, संतृप्त अवस्था में मृदा प्रतिदर्श का भार अपन मृदा प्रतिदर्श का कुल आयतन, यानी कि डब्ल्यू अपन वी होता है। तो यहाँ से हम जब डब्ल्यू की वैल्यू पता है, वी की वैल्यू पता है, तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो 1.78 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब आपका आ जाएगा गामा सेट की वैल्यू। तो एक तो हमारी निकल गई। दूसरा हमको निकालना है तो गामा सेट इक्वल टू आपका फार्मूला होता है gamma W into G plus C upon one plus C. ये फार्मूला हम रख सकते हैं क्योंकि हमको जी की वैल्यू पता है। गामा डब्ल्यू इक्वल टू आपका क्या होता है, वन होता है, ये आपका वाटर की डेंसिटी, गामा सेट की वैल्यू हमको पता है और यहाँ से हमारी ई की वैल्यू मिल जाएगी। तो इस फार्मूले को हम रख सकते हैं। तो इस फार्मूले को रखेंगे, सारी वैल्यू को पुट करेंगे और gamma W equal to one आपका होता है, गामा डब्ल्यू वन रख देंगे और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इक्वल टू आपका आ जाएगा वन पॉइंट जीरो फाइव और इसको परसेंटेज में हमारा आ जाएगा एक सौ पाँच परसेंट। फिर हमारा नेक्स्ट है एन की वैल्यू निकालिए। अगर ई की वैल्यू पता है तो ई और एन में जो रिलेशन होता है उसका फार्मूला हम रखेंगे तो एन इक्वल टू क्या होगा, E upon one plus E. तो यहाँ से हम सारी वैल्यू पुट करेंगे ई की और एन की वैल्यू हमारी मिल जाएगी फिफ्टी वन परसेंट। फिर हमारा निकालना है मृदा प्रतिदर्श संतृप्त अवस्था में है तो हमारा क्या हो जाएगा, E equal to omega into G. तो ओमेगा की वैल्यू हमको निकालनी है, संतृप्त अवस्था में है, आपके क्वेश्चन में कहा गया है। तो इस फार्मूले से हम ओमेगा की वैल्यू निकाल सकते हैं, ई की वैल्यू पता है, जी की वैल्यू पता है, तो ओमेगा हमारा मिल जाएगा। ओमेगा मिल गया आपका जीरो पॉइंट फोर जीरो फोर और चार सौ चालीस दशमलव चार परसेंट। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया, सारी वैल्यू हमको मिल गई।
नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, एक मृदा प्रतिदर्श का रिक्तता अनुपात 50% है, उसका सरंध्रता ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार से इजी क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। रिक्तता अनुपात केवल दे दिया गया लेकिन परसेंटेज में दिया गया है, तो इसको हम क्या करते हैं, सबसे पहले पॉइंट में हम चेंज कर लेते हैं और फिर हम ये जो रिलेशन है ई और एन का उसके फार्मूले को रखेंगे, उसमें सारी वैल्यू पुट करेंगे। ई की वैल्यू हम पुट कर दी और एन की वैल्यू हमको मिल गई। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, एक मृदा की ढीली व सघन अवस्थाओं में शुष्क इकाई भार क्रमशः 1.42 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब तथा 2.22 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। मृदा कणों का विशिष्ट गुरुत्व 2.7 तथा सरंध्रता 40% है। मृदा का घनत्व सूचकांक ज्ञात कीजिए। तो आपको यहाँ पर क्या ज्ञात करना है, डेंसिटी इंडेक्स ज्ञात करना है, आईडी की वैल्यू ज्ञात करनी है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना है, इस प्रकार के क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि प्राकृतिक अवस्था में रिक्तता अनुपात आपको चाहिए, ढीली अवस्था में रिक्तता अनुपात चाहिए और सघन अवस्था में रिक्तता अनुपात चाहिए, यानी कि ई की वैल्यू चाहिए, ई मैक्स चाहिए, ई मिनिमम चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या है कि कोई वैल्यू आपको नहीं मिली है, केवल आपको इकाई भार मिला। ये यूनिट वेट है, डेंसिटी है जो one point four two gram per centimetre cube है तथा two point two gram two two gram per centimetre. इसको आप ई मैक्स ई मिनिमम नहीं मान सकते। आपकी डेंसिटी यहाँ से ई यहाँ से हम ई मैक्स और ई मिनिमम की वैल्यू पहले निकालेंगे और जो आपकी स्मॉल ई है रिक्तता अनुपात प्राकृतिक अवस्था में उसकी वैल्यू निकालेंगे, फिर हम उस फार्मूले में रखेंगे I D equal to E max minus E upon E max minus E minimum के। तो ये डायरेक्ट आपका ई की वैल्यू नहीं, आप देख सकते हैं इसकी यूनिट दी गई है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। यहाँ पर आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया 2.7 और सरंता दिया है 40%। तो सरंता से हम क्या कर सकते हैं, प्राकृतिक अवस्था में जो रिक्तता अनुपात होता है स्मॉल ई की वैल्यू निकाल लेंगे और फिर हम आगे के फार्मूले से ई मैक्स और ई मिनिमम भी निकालेंगे और उसके बाद से हम सारे फार्मूले को अपने जो भी हमारा फार्मूला होगा तो सारी वैल्यू को हम फार्मूले में पुट करेंगे और फिर हमारा आईडी की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। प्राकृतिक अवस्था में रिक्तता अनुपात अगर हम निकालें तो एन की वैल्यू पता है, तो ई और एन में जो रिलेशन होता है एन की वैल्यू को सबसे पहले हम पॉइंट में चेंज कर लेंगे और ई और एन का जो रिलेशन होता है उसको हम रखेंगे उस फार्मूले को और वहाँ पर एन की वैल्यू रखकर ई की वैल्यू हम पता कर लेंगे। नेक्स्ट जो हमारी ई की वैल्यू मिल गई ये प्राकृतिक अवस्था में हो गया। फिर हमको ई मैक्स और ई मिनिमम निकालना है, तो ई मैक्स के लिए हम क्या करेंगे, अधिकतम ढीली अवस्था में जो रिक्तता अनुपात होता है वही हमारा ई मैक्स होता है। तो मृदा में ठोस कणों का भार इक्वल टू क्या होगा, मृदा का शुष्क अवस्था में भार जो आपका दिया गया है 1.42 ग्राम, ये भार आपका हो गया। मृदा के ठोस कणों का विशिष्ट गुरुत्व दिया 2.7 और मृदा के ठोस कणों का अगर आयतन निकाले तो भार अपान क्या हो जाएगा, विशिष्ट गुरुत्व हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा आयतन निकल गया, मृदा के ठोस कणों का आयतन 0.526 सेंटीमीटर क्यूब। अब हम क्या करेंगे, मृदा में उपस्थित रंध्र स्थानों का आयतन निकालेंगे। तो आपका टोटल अगर वन है और आपका ठोस कणों का आयतन यहाँ इतना दिया गया है तो आपका क्या करेंगे, वन में से हम इसको माइनस कर लेंगे और यहाँ से हमारा जो आयतन मिल जाएगा ये हो जाएगा। ये हमारा फेज डायग्राम से ये चीज़ें हमको पता चलती है, वन माइनस ये आपका ठोस कणों का आयतन।
तो यहाँ से हमको ये मिल गया। अब हम क्या करेंगे, मृदा में उपस्थित रंध्र स्थानों का आयतन हमको मिल गया, रिक्तता अनुपात हम निकाल सकते हैं। तो यही रिक्तता अनुपात हमारा क्या होगा, मैक्सिमम होगा, ई मैक्स होगा, क्योंकि अधिकतम ढीली अवस्था में हम निकाल रहे हैं तो ये मैक्सिमम होता है। तो रिक्तता अनुपात के लिए हमारा क्या होता है, जो हमारा आयतन यहाँ पर दिया गया है रंध्र स्थानों का volume of voids upon volume of solid, तो ये हमारा वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हो गया 0.474 और वॉल्यूम ऑफ सॉलिड आपका हो गया 0.526। तो यहाँ से हमारी जो वैल्यू मिलेगी वो हमारी ई मैक्स होगी 0.9। तो अब जाके हमको ई मैक्स की वैल्यू मिल गई है। अब हम इसी प्रकार से ई मिनिमम की वैल्यू निकालेंगे। तो सघनतम अवस्था में रिक्तता अनुपात ई मिनिमम की वैल्यू निकालेंगे तो उपरोक्त अनुसार जिस प्रकार से हम ऊपर किए उसी प्रकार से मृदा के ठोस कणों का आयतन हम जब निकालेंगे तो भार आपका है 2.22 और जो स्पेसिफिक ग्रेविटी उसे जब डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा आयतन 0.822। आपका मृदा के ठोस कणों का आयतन हो गया वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, और मृदा में रंध्र स्थानों का आयतन निकाला तो वन में से हम क्या करेंगे, इसी को हम माइनस कर देते हैं तो हमारा जो रंध्र स्थान वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स होता है ये हमको मिल जाता है। तो ये हमारा मिल गया। अब हमको रिक्तता अनुपात निकालना, ये हमारा ई मिनिमम होगा क्योंकि सघन अवस्था में निकालना है। तो हमारा क्या होगा, volume of voids upon volume of solid. तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हमारा है 0.178 और वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हमारा है 0.822। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 0.217 और यहाँ से ई मिनिमम की वैल्यू मिल गई 0.217। अब हमको ई मिनिमम मिल गया, ई मैक्स मिल गया और ई मिल गया। तब हम फार्मूले में रखेंगे सारी वैल्यू को और डायरेक्ट हम इसकी जो I D की वैल्यू है वो निकालेंगे। तो इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ऐसा नहीं है कि जो दिया गया है उसको हम ध्यान से देखेंगे, वो आपका ई की वैल्यू दी गई या फिर डेंसिटी वगैरह दी गई है, तब अगर डेंसिटी दी गई तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो घनत्व सूचकांक का फार्मूला होता है I D equal to E max minus E E upon E max minus E minimum. तो सारी वैल्यू को हम यहाँ पर पुट करेंगे और यहाँ पर I D की वैल्यू मिल जाएगी जीरो पॉइंट थ्री फोर वन। तो इस प्रकार से ये जो क्वेश्चन है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर अच्छे से सॉल्व कीजिएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं तो आप कोई मिस्टेक वहाँ पर नहीं करना है आपको। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, आगे जो भी हमारा नेक्स्ट Video होगा उसमें हम नेक्स्ट चैप्टर को कवर करेंगे। तो प्रयोगशाला में किसी मृदा का जलांश ज्ञात करने के लिए 40.2 ग्राम का एक मृदा प्रतिदर्श भट्टी में शुष्क होने के लिए रख दिया गया। आपका जलांश ज्ञात करने के लिए आपका टोटल जो वेट था हमारा 40.2 ग्राम था सुखाने से पहले, और इसको हम भट्टी में रख दिए सुखाने के लिए। तापक्रम क्या है भट्टी का, 105 डिग्री सेंटीग्रेड से 110 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रखा गया है। और प्रतिदर्श का भार स्थिर होने पर उसका भार क्या है 31.8 ग्राम पाया गया। मृदा का जलांश ज्ञात कीजिए। तो जलांश हम कैसे ज्ञात करते हैं, जो आपका ये प्रयोगशाला में आपकी जो भी मेथड के बारे में बताया जा रहा है, इसमें क्या है कि जो पहले हम वेट लिए थे ये सुखाने से पहले था 40.2 ग्राम, तो ये हमारा सुखाने से पूर्व मृदा का कुल भार हो जाएगा डब्लू इजकल टू चालीस चालीस दशमलव दो ग्राम। और जब हम इसको भट्टी में रख के सुखा लेंगे और फिर निकाल के जब उसका वेट करेंगे तब तो हमारा वेट आया इकतीस दशमलव आठ ग्राम, यानी कि जो हमारा उसमें वाटर कंटेंट था वह हमारा निकल गया है। तो सुखाने के पश्चात शुष्क मृदा का भार आपका क्या हो जाएगा, weight of solid equal to इकतीस दशमलव आठ ग्राम, क्योंकि इसमें केवल सॉलिड का वेट है, वाटर नहीं है, क्योंकि ये वाटर आपका वाष्पीकृत होकर निकल गया है सुखाने के बाद।
तो ये हमारा होगा डब्ल्यू एस। अब हमारा मृदा में पानी का भार अगर हम निकालेंगे तो पानी का भार हमको कैसे मिलेगा, वेट ऑफ वाटर टोटल जो हमारा इसका जो वेट था उसमें से हम वेट ऑफ सॉलिड अगर माइनस कर दें तो इसका जो हमारा वाटर का वेट है वो हमको मिल जाता है। तो यहाँ पर मिल गया 8.4 ग्राम। और जलांश जब हम निकालना है तो जलांश का फार्मूला होता है weight of water upon weight of solid. तो वेट ऑफ वाटर हमारा 8.4 और वेट ऑफ सॉलिड हमारा इकतीस दशमलव आठ और इसमें हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि परसेंटेज में दिखाते हैं, तो हमारा हो जाएगा छब्बीस दशमलव चार दो परसेंट। इस प्रकार से हम वाटर कंटेंट निकाल लेते हैं अगर ऐसा कोई मेथड, ऐसे कोई क्वेश्चन दिए गए हैं तो। इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए, ऐसे वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।